नमस्कार दोस्तों, मैं कन्हैया लाल स्वागत करता हूं आपका इस YouTube channel study with KL sir में। दोस्तों आज फिर आपके सामने हाजिर हूं राजस्थान के प्रमुख व्यक्तित्व के टॉप 30 प्रश्नों को लेकर। दोस्तों राजस्थान के प्रमुख व्यक्तित्व से टॉपिक से टॉप मोस्ट 30 प्रश्न है जो कि सभी परीक्षाओं के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। तो वीडियो का प्रश्नों का इंपॉर्टेंस आप समझ सकते हैं, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिए, वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। दोस्तों 30 प्रश्न है, मुश्किल से 10 या 12 मिनट में पूरे हो जाएंगे। छोटा सा वीडियो है तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। कमेंट में बताकर जाइए दोस्तों कि आपके 30 में से कितने सही हुए और आपको प्रश्न कैसे लगे। आपके 30 में से कम से कम 10 तो सही होने ही चाहिए दोस्तों, इससे ऊपर अगर आप सही करते हो तो आपकी तैयारी बहुत बढ़िया है। चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो बिल्कुल चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना है। दोस्तों लाइक करने में आपका मुश्किल से एक सेकंड लगेगा, तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिए। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है यहाँ पर अपने, वागड़ की मीरा किसे कहा जाता है? गौरीबाई, पन्नाधाई को, राना बाई को, कर्मावती को। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों यहाँ पर इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प एक, गौरीबाई को। वागड़ की मीरा जो है दोस्तों गौरीबाई को कहा जाता है। यहाँ पर अपने सही आंसर है गौरीबाई। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न है प्रश्न दो, स्वामी केशवानंद का जन्म किस जिले में हुआ? सीकर, चूरू, नागौर, जयपुर। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प एक, सीकर। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर तीन, जयपुर फुट के जनक कौन थे? Doctor P K Sethi, doctor P K Agarwal, doctor Ashok, doctor V C Rai. तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए, डॉक्टर पी के सेठी। यहाँ पर ये जयपुर फुट के जनक थे। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर चार, इंसान पहले इंसान फिर हिंदू या मुसलमान, ये संदेश किसका है? कविराज श्यामल दास का, कोमल कोठारी का, कन्हैयालाल सेठिया का, आचार्य तुलसी का। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प चार, आचार्य तुलसी का। चलिए दोस्तों पांचवा प्रश्न है, परमवीर चक्र से सम्मानित होने वाले प्रथम राजस्थानी है? पीरू सिंह, शैतान सिंह, वीरेंद्र सिंह, वेद प्रकाश। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का यहाँ पर सही उत्तर है विकल्प ए, पीरू सिंह।
चलिए दोस्तों, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर छह। किशनगढ़ शैली को चरमोत्कर्ष पर पहुंचाने का श्रेय किसको है? सावंत सिंह को, निहाल चंद को, जगत सिंह को, श्यामल दास को। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है यहाँ पर विकल्प दो, निहाल चंद को। निहाल चंद ने किशनगढ़ शैली को चरमोत्कर्ष पर पहुंचा दिया। चलिए दोस्तों, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर सात। मेवाड़ के सामंत बनवीर ने महाराणा विक्रमादित्य की हत्या कब की? 1530 ईस्वी 1535 ईस्वी 1540 ईस्वी 1545 ईस्वी। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प दो 1535 ईस्वी। चलिए दोस्तों, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर आठ। निम्न में से वीर शिरोमणि दुर्गादास के बारे में असत्य कथन है। इसका जन्म 13 अगस्त 1638 को मारवाड़ के सालवा गांव में हुआ। इनकी मृत्यु 22 नवंबर 1718 को उज्जैन में हुई। ये जसवंत सिंह की सेना में थे। महाराजा जसवंत सिंह से अनबन होने पर कुटुंब मेवाड़ चले गए, सह कुटुंब यानी कुटुंब के साथ। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प चार, महाराजा जसवंत सिंह से अनबन होने पर सह कुटुंब मेवाड़ चले गए। ये असंत असत्य कथन है दोस्तों। इनका अनबन जो है जसवंत सिंह के पुत्र के साथ हुई थी, इनके साथ नहीं हुई थी। चलिए दोस्तों, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर नौ। सर्वाधिक प्रसिद्ध कृति विरुद्ध छतरी छतहरी किसकी रचना है? दयाल दास की, दुरसा आड़ा की, श्यामल दास की, हीराचंद ओझा की। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प दो, दुरसा हाड़ा की। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर दस, दयाल दास का संबंध है जोधपुर से, बीकानेर से, पाली से, जालोर से। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प दो, बीकानेर से। दयाल दास का संबंध बीकानेर से है। चलिए दोस्तों, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर ग्यारह। कविराज श्यामल दास ने मेवाड़ का इतिहास वीर विनोद में किसके आग्रह पर लिखा है? शंभू सिंह, सज्जन सिंह, उदय सिंह, अमर सिंह। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है यहाँ पर विकल्प नंबर एक, शंभू सिंह। चलिए दोस्तों, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर बारह। निम्न में से अंग्रेजों ने किसे महामहोपाध्याय एवं राय बहादुर की उपाधि प्रदान की? बीरबल को, कविराज श्यामलदाल श्यामलदास को, कन्हैयालाल सेठिया को, गौरीशंकर हीराचंद ओझा को। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प चार, गौरीशंकर हीराचंद ओझा। चलिए दोस्तों, तेरहवां प्रश्न है, निम्न में से विजयदान देथा को कौन सा पुरस्कार नहीं मिला? केंद्रीय साहित्य अकादमी पुरस्कार, ज्ञानपीठ पुरस्कार, बिहारी पुरस्कार, राजस्थान रत्न। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है यहाँ पर विकल्प नंबर दो, ज्ञानपीठ पुरस्कार।
चलिए दोस्तों, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर चौदह, कन्हैयालाल सेठिया के बारे में असत्य कथन है। इनका जन्म सुजानगढ़ चूरू में हुआ। इन्होंने लोकप्रिय गीत धरती धोरा की रचना की। ये पाथल और पीथल के यशस्वी रचना के रचयिता है। पाथल और पीथल में पाथल अकबर के दरबारी कवि पृथ्वीराज को बताया गया है। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों, इस प्रश्न का यहाँ पर सही उत्तर है विकल्प चार, पाथल पीथल में पातल अकबर के दरबारी कवि पृथ्वीराज को बताया गया है। ये असत्य कथन है दोस्तों। पाथल पीथल में जो पाथल है वो महाराणा प्रताप है और जो पीथल है वो पृथ्वीराज राठौड़ है, जो कि ये है। चलिए दोस्तों, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर पंद्रह, हवलदार मेजर पीरू सिंह का संबंध किस क्षेत्र से है? सीकर, झुंझुनू, बीकानेर, श्रीगंगानगर। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प दो, झुंझुनू। चलिए दोस्तों, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर सोलह, बीसलपुर बांध कौन से जिले में है? जयपुर में, टोंक में, बीकानेर में, नागौर में। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों, इस प्रश्न का यहाँ पर सही उत्तर है विकल्प दो, टोंक में। बीसलपुर बांध टोंक जिले में है। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर सत्रह, बीसलपुर बांध किस नदी पर बना हुआ है? बनास नदी, चंबल नदी, बाणगंगा नदी, बेड़च नदी। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए, बनास नदी। बनास नदी पर बीसलपुर बांध बना हुआ है। चलिए अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर अट्ठारह, बाणासुर के शहीद के नाम से कौन प्रख्यात है? Major Piru Singh, major Shaitan Singh, major Hawa Singh, major Jaswant Singh. तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर दो, मेजर शैतान सिंह। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर उन्नीस, स्वामी केशवानंद के बचपन का नाम था? बीरमा, चंदना, मूलचंद, नरेंद्र। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए, बीरमा। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर बीस, सन 1960 ईस्वी में जोधपुर जिले के बोरुंदा कस्बे में रूपायन नामक संस्थान की स्थापना किसने की? कृपाल सिंह शेखावत, जगजीत सिंह, पंडित झाबरमल शर्मा, कोमल कोठारी। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प चार, कोमल कोठारी। इन्होंने बोरुंदा जोधपुर में 1960 में रूपायन संस्थान की स्थापना की। इक्कीसवां प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर 21, ब्लू पोट्री पर चित्रांकनों के माध्यम से अंतर्राष्ट्रीय पहचान बनाने वाले कृपाल सिंह शेखावत को पद्मश्री से कब सम्मानित किया गया? उन्नीस सौ बहत्तर, उन्नीस सौ चौहत्तर, उन्नीस सौ पिचहत्तर, उन्नीस सौ तिरासी। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर दो, उन्नीस सौ चौहत्तर।
चलिए दोस्तों, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर 22, मोहन वीणा का आविष्कार किसने किया? पंडित विश्व मोहन भट्ट, जगजीत सिंह, पंडित झाबरमल ने, कोमल कोठारी ने। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है यहाँ पर विकल्प नंबर एक, पंडित विश्व मोहन भट्ट ने, इन्होंने मोहन वीणा का आविष्कार किया। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर तेईस, दैनिक समाचार पत्र राजस्थान पत्रिका की शुरुआत किसने की? कर्पूरचंद कुलिस, गणेश बिहारी लाल, विजय सिंह पथिक, रामनारायण चौधरी। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का यहाँ पर सही उत्तर है विकल्प नंबर एक, कर्पूर चंद्र कुलिस। इन्होंने दैनिक समाचार पत्र राजस्थान पत्रिका की शुरुआत की। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर चौबीस, राजस्थान पत्रिका की शुरुआत कब से मानी जाती है? उन्नीस सौ इक्यावन, उन्नीस सौ पचपन, उन्नीस सौ छप्पन, उन्नीस सौ साठ। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है यहाँ पर विकल्प नंबर तीन, उन्नीस सौ छप्पन। राजस्थान पत्रिका की शुरुआत उन्नीस सौ छप्पन से मानी जाती है। अगला प्रश्न है प्रश्न पच्चीस, निम्न में से सुमेलित नहीं है। पंडित झाबरमल शर्मा पत्रकारिता, शैतान सिंह वीरता, जगजीत सिंह वीणा, गौरीबाई भक्ति। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर तीन, जगजीत सिंह वीणा वादन, ये सुमेलित नहीं है। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर छब्बीस, मेजर शैतान सिंह भारतीय सेना की किस कंपनी का नेतृत्व कर रहे थे? चुशुल, चार्ली, राजपुताना राइफल, सियासिन। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प दो, चार्ली। चलिए दोस्तों सत्ताईसवां प्रश्न है, पत्रकारिता का भीष्म पितामह किसे कहा जाता है? पंडित झाबरमल शर्मा, कोमल कोठारी, पंडित विश्व मोहन भट्ट को, गणेश शंकर विद्यार्थी को। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प एक, पंडित झाबरमल शर्मा। इन्हें पत्रकारिता का भीष्म पितामह कहा जाता है। अगला प्रश्न है प्रश्न अट्ठाईस, प्राचीन लिपिमाला ग्रंथ के रचनाकार कौन है? Gauri Shankar Hirachand Ojha, Dayal Das Grierson, colonel James Tod. तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर एक, गौरीशंकर हीराचंद ओझा। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर उनतीस, बिज्जी किस साहित्यकार का उपनाम है? कन्हैयालाल सेठिया, केसरी सिंह बारहट, विजय सिंह पथिक, विजयदान देथा। बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर चार, विजय सिंह देथा। ये बिज्जी के उपनाम से साहित्य का रचना करते थे। चलिए दोस्तों अगला आखिरी तीसरा प्रश्न, उससे पहले वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिए, एक सेकंड लगेगा लाइक करने में, और शेयर कर दीजिए। तीसरा प्रश्न है, जवाई बांध का निर्माण किसने करवाया? महाराजा उमेद सिंह ने, महाराजा जसवंत सिंह ने, महाराजा अजीत सिंह ने, महाराजा गज सिंह ने। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प एक, महाराजा उमेद सिंह ने। चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं जल्दी ही नई वीडियो में नए टेस्ट के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।